नमस्कार, मैं हूँ रोहित खन्ना, आप देख रहे हैं Nation Speaks और बात हम करने वाले हैं उस मुकाबले की जो अब से कुछ देर बाद शुरू होने वाला है। ये मुकाबला बड़ा दिलचस्प है, न्यूज़ीलैंड और पाकिस्तान का मुकाबला। दोनों टीमें मजबूत हैं, दोनों टीमें अपने अपने आप पे परफॉर्म करने में सक्षम हैं, लेकिन यहाँ से सेमीफाइनल की जंग तय होगी। आप इस मुकाबले को इस तरीके से देखिए कि एक नॉकआउट मुकाबला कह सकते हैं इसे आप, एक जो पुराने समय में पहले जब वर्ल्ड कप होता था तो जैसे क्वार्टर फाइनल का मुकाबला नहीं होता था कि जो जीतेगा वही सेमीफाइनल में जाएगा, आज यहाँ से वो जो रास्ता है वो तय होने वाला है। ये महामुकाबला है और ये मैच बंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में अब से कुछ देर बाद शुरू होगा। दोनों टीमों के लिए आज का ये मैच किसी नॉकआउट से कम नहीं है, क्योंकि जो भी टीम आज जीतेगी वो सेमीफाइनल की ओर कदम बढ़ाएगी। ये टीम आज का मैच जो हार जाएगी उसका सेमीफाइनल में पहुँचना और मुश्किल हो जाएगा, रास्ते और टफ हो जाएँगे। लिहाजा दोनों टीमों के लिए आज का जो मैच है वो काफी महत्वपूर्ण है। और न्यूज़ीलैंड की टीम इस वर्ल्ड कप में शानदार शुरुआत कर चुकी है और अपने शुरुआती चारों मैच जीते उन्होंने और टॉप पे भी पहुँच गई थी, आपको याद होगा। लेकिन जब मुकाबला इंडिया से हुआ तो फिर हारे और उसके बाद लगातार तीन मैच गंवा दिए। अब न्यूज़ीलैंड के चोटिल खिलाड़ी भी एक मुसीबत है, कई खिलाड़ी चोटिल हो चुके हैं, कुछ खिलाड़ी टीम से बाहर हो चुके हैं, कुछ टीम में ही हैं। इस टीम की हालत ऐसी हो गई है कि उनके पंद्रह सदस्यीय स्क्वाड में सिर्फ दस खिलाड़ी पूरी तरह फिट हैं और कम से कम ग्यारह तो चाहिए आपको। और उन्होंने मजबूरी में एक हाफ अनफिट खिलाड़ी को हाफ फिट खिलाड़ी जिसे कह सकते हैं, उनको प्लेइंग इलेवन में रखना पड़ सकता है। जिमी नीशम पूरी तरह फिट नहीं है, लेकिन शायद उन्हें खेलने का मौका मिल सकता है। तो न्यूज़ीलैंड की जो संभावित टीम है वो Devon Conway, Will Young, Rachin Ravindra बहुत जबरदस्त फॉर्म में है, डेरेल मिशेल, टॉम लेथम कप्तान हैं, विकेट कीपर हैं, Glenn Phillips, Jimmy Neesham, Mitchell Santner, Lockie Ferguson और काइली जेमिसन, दोनों में से किसी एक को मौका मिल सकता है, टिम साउदी और ट्रेंट बोल्ट। तो ये न्यूज़ीलैंड की वही टीम है, लेकिन डिपेंड वही करता है कि आप पहले बल्लेबाजी करते हैं, कितना बड़ा स्कोर खड़ा कर पाते हैं, आपके ओपनर्स जो हैं वो टिकते हैं कि नहीं टिकते हैं। पहले मैचों में जो रंग रूप देखने को मिला था न्यूज़ीलैंड का, वो भारत के हार के बाद से देखने को नहीं मिला है। पाकिस्तान की बात कर लीजिए, शुरुआती दो मैच जीतने के बाद कई मैचों में हार का सामना किया, लेकिन अपने आखिरी मैच में बांग्लादेश को हराया और वापसी की। अगर पाकिस्तान आज का मैच जीत जाती है तो उनके सेमीफाइनल के पहुँचने की उम्मीद जो है बढ़ जाएगी। इस मैच में पाकिस्तान अपने पिछले मैच वाले विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ आ सकता है, यानी कि वही अब्दुल शफीक और फखर जमान जो हैं ओपनिंग कर सकते हैं, फिर बाबर आजम हैं, मोहम्मद रिजवान हैं और सऊद शकील हैं, इफ्तिकार अहमद हैं, आगा सलमान हैं, शाहिद शाहीन अफरीदी हैं, उसामा पीर हैं, मोहम्मद वसीम जूनियर और हारिस रऊफ। लेकिन कुल मिला के अब देखना यह होगा कि ये जो दो टीमें हैं जो आज भिड़ने वाली हैं, इनके लिए ये मुकाबला करो या मरो वाला मुकाबला है, क्योंकि आज आप हारे तो आपको फिर दूसरों की दया पर रहना पड़ेगा कि फला टीम इतने बड़े अंतर से हार जाए, फला टीम उतने बड़े अंतर से हार जाए, ये हारे ये जीते। अब ये तो भगवान के हाथ है, लेकिन आपको अपना रास्ता प्रशस्त करना है, यानी न्यूज़ीलैंड या पाकिस्तान में से एक, तो वो आज का मैच बहुत इंपॉर्टेंट है। अब से कुछ ही देर बाद शुरू होने वाला है। प्लेइंग 11 दोनों के लिए चैलेंजिंग है। पाकिस्तान तो विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ उतर जाएगा, लेकिन न्यूज़ीलैंड के लिए चोटिल खिलाड़ी जो है एक बड़ी समस्या बनकर उभरे हैं, वो भी इतने बड़े मुकाबले में। तो न्यूज़ीलैंड चाहेगा कि वो आज जीते, पाकिस्तान भी चाहेगा जीते। इंपॉर्टेंट है कि टॉस कौन जीतता है, क्योंकि टॉस जो भी जीतेगा वो महत्वपूर्ण है कि अगर पहले बल्लेबाजी करेगा तो कितना बड़ा स्कोर 300 प्लस हो पाता है कि नहीं। और पाकिस्तान की गेंदबाजी नो डाउट अच्छी है, लेकिन जिस तरीके की गेंदबाजी एक समय में पाकिस्तान की हुआ करती थी, जब वो वसीम अकरम वाला युग था या वकार यूनिस वाला या शोएब अख्तर वाला युग था, वो बात अब नहीं है। भले अब गेंदबाजी जरूर आप नो डाउट अच्छे गेंदबाज हैं, हारिस रऊफ हैं या शाहीन अफरीदी हैं, अच्छी गेंदबाजी करते हैं, लेकिन जिस तरीके का परफॉर्मेंस इस टूर्नामेंट में रहा है वो अपने आप में ये बताता है कि वो विश्व स्तरीय वाली बात नहीं है। आपको अगर मैच जीतना है तो इस वक्त अगर किसी एक टीम से सीखने की जरूरत है वो भारत है। आप देखिए कि जब आ, सामी और बुमराह और सिराज की तिकड़ी उतरती है तो बल्लेबाजों की टांगें कांप जाती हैं। पूरे टूर्नामेंट में वन साइडेड करके सारे मैच जीते हैं। और कुलदीप यादव जब आते हैं, रविंद्र जडेजा जब आते हैं तो क्या कमाल करते हैं। अब पाकिस्तान के लिए इस मैच में थोड़ा सा बेनिफिट ये है कि आप एशियन पिचेस पे खेल रहे हैं तो आपको थोड़ा सा इसका लाभ मिलेगा। न्यूज़ीलैंड के लिए प्रॉब्लम ये है कि आप जब अपनी बेस्ट प्लेइंग इलेवन नहीं ना खिला पाते हैं, जब आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, तो आप पहले ही थोड़े से गिरे हुए मनोबल के साथ जाते हैं। लेकिन ये भी सच है कि क्रिकेट एक ऐसा खेल है कि जिसमें वो दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। पिछले मैचेस, रिकॉर्ड, फॉर्म, इनफॉर्म सब धरी रह जाती है, क्योंकि जब कोई खिलाड़ी टिक जाए पिच पे और बल्ला बोलने लगे तब रनों के अंबार खड़े होते हैं। जब गेंदबाजी चलने लगे, गेंदें घूमने लगे, तब रिकॉर्ड बनते हैं। न्यूज़ीलैंड की खासियत यह है कि वो बेहतरीन फील्ड के साथ है, पाकिस्तान से अच्छे दर्जे की फील्डिंग है उनकी, ये एक प्लस पॉइंट है उनके लिए। दूसरा, नो डाउट उनके गेंदबाज अच्छे हैं, रचिन जैसे बल्लेबाज भी फॉर्म में हैं, लेकिन आपको आज ये मैच एक फाइनल मैच की तरह खेलना होगा। दोनों ही टीमों को इस माइंडसेट के साथ उतरना होगा और आज जो जीता उसका आगे मुकाबले में जाना लगभग तय हो जाएगा। कुछ पैरामीटर्स फिर भी रहेंगे, श्योर नहीं है क्योंकि अफगानिस्तान जैसी टीम बड़ा उलटफेर कर चुकी है।
और उसने सबके नाक में दम किया हुआ है। अफ़गानिस्तान की टीम जिस तरीके से खेल रही है वो काबिल तारीफ़ है और उसने बड़ी-बड़ी टीमों को आईना दिखा दिया है, हरा दिया है, ये बता दिया है कि भाई आप हल्के में मत लीजिए, हम भी सेमीफाइनल की रेस में हैं और यही मुसीबत का कारण भी है। तो कुल मिला के देखना पड़ेगा आज का ये मैच न्यूज़ीलैंड और पाकिस्तान के बीच में बाजी कौन मारने वाला है। अ, अगर मैं अपनी कैलकुलेशंस बताऊँ कि मुझे क्या लगता है, मुझे न्यूज़ीलैंड के लिए थोड़ा-सा एज लगता है कि न्यूज़ीलैंड की टीम अच्छा परफॉर्म कर सकती है, क्योंकि मुश्किल मैचों में, मुश्किल समूह में जो है वो न्यूज़ीलैंड जो है एक बेहतरीन परफॉर्मर साबित होती है। खैर देखना पड़ेगा आज, क्योंकि ये वर्ल्ड कप है और वर्ल्ड कप में न्यूज़ीलैंड बहुत अच्छा करती करती हमने देखा है कि हर वर्ल्ड कप में एकदम नीचे चले जाती है, ऐसा ना हो कहीं। खैर देखते हैं, दोनों ही टीमों के लिए शुभकामनाएँ हैं, इंतजार कीजिए, अब से कुछ देर बाद शुरू होगा बैट और बॉल का ये खेल और इस मुकाबले को आप अच्छे तरीके से देखिए फाइनल के रोमांच की तरह। जो आज जीता वो आगे, जो नहीं जीता वो लगभग बाहर होने के कगार पे आ जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। बहुत शुक्रिया और कमेंट करके बताइएगा जरूर आप क्या सोचते हैं, कौन जीतेगा आज।